नमस्कार दोस्तों, मैं हूं RanaPratapRoy, आपका दोस्त। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है HealthAndBeautyTips by RanaPratapRoy, यानी कि मैं। दोस्तों आज के वीडियो का टॉपिक है खाना खाने के बाद पेट में दर्द क्यों होता है। खाना खाने के बाद आपको भी पेट में दर्द होता है क्या? अगर आपके पेट में भी दर्द होता है तो आपके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा खास होने वाला है, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए इसलिए। और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस करना ताकि इस प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। खाना खाने के बाद में पेट में दर्द अक्सर लोगों को हो जाता है। ये जो दर्द होता है कोई बड़ी समस्या नहीं है। जब हम लोग ज़रूरत से ज़्यादा खा लेते हैं, कई बार हम लोग टेस्टी खाना होने की वजह से, स्पाइसी खाना होने की वजह से ज़्यादा खा लेते हैं, हमें पता नहीं लगता है। जब पार्टीज़ में जाते हैं, दोस्तों के साथ में बैठते हैं तो ज़्यादा खा लेते हैं, तो उस समय क्या होता है, आप ज़्यादा खाने की वजह से आपके जो स्टोमक है उसमें एक प्रकार का तनाव उत्पन्न हो जाता है, टाइटनेस हो जाता है ज़्यादा खाना खाने से। तो उस समय दर्द होना स्वाभाविक है। उस समय आपको थोड़ा आराम करने से, लेट जाने से भी ये दर्द सही हो जाता है। कई बार ऐसा होता है कि आपको टैबलेट भी लेना पड़ता है। ये कभी-कभी सबको हो जाता है, लेकिन अगर ये समस्या आपको बार-बार हो रहा है, ज़्यादा खाना ना खाने से भी हो रहा है, तो उस समय ये आपको परेशानी है, आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए। आमतौर पर जो पसलियों के नीचे और कमर से ऊपर के हिस्से में जो दर्द होता है उसको पेट दर्द कहते हैं। खाना अधिक खाने की वजह से जो पेट दर्द होता है वो नाभि के ऊपरी भाग में ही होता है और ये तब होता है जब हम लोग बहुत ज़्यादा खा लेते हैं, जल्दी जल्दी खा लेते हैं, बहुत ज़्यादा तला हुआ खाना खाते हैं, बहुत ज़्यादा मिर्च मसालेदार खाना खाते हैं, तभी ये समस्याएं उत्पन्न होती है। तो इस कंडीशन को बीमारी की श्रेणी में नहीं रखा जाता है। खान पान या लाइफस्टाइल चेंज होने के बाद में ये परेशानी अपने आप ही सही हो जाती है। खाना खाने के बाद पेट दर्द होने का कई और कारण होते हैं। फूड इंटॉलरेंस हो गया, फूड एलर्जी हो गया, गर्ड जैसी बीमारी की वजह से पेट में दर्द हो सकता है, IBS की परेशानी हो तब भी खाना खाने के बाद पेट में दर्द हो सकता है। अगर आपको गॉल स्टोन हो, पैनक्रियाटाइटिस हो, पेप्टिक अल्सर हो, गैस्ट्राइटिस हो, तो उस समय जो है आपको पेट में दर्द हो सकता है खाना खाने के बाद में। अगर ये सब परेशानी है तो डॉक्टर से मिल करके इन बीमारियों का इलाज करने से और खाना पीना कंट्रोल से खाने से ये सब बीमारी सही हो जाती है। खाना आपको ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। आपको अगर ज़्यादा भूख लगती है तो आपको बार बार खाना चाहिए, लेकिन एक बार में बहुत ज़्यादा खाना नहीं खाना चाहिए। आमतौर पर जो हमारा स्टोमक है उसकी कैपेसिटी 2 कप के बराबर होती है। लेकिन हम लोग 2 कप नहीं खाते हैं, हम लोग बहुत ज़्यादा भोजन लेते हैं, पानी लेते हैं और जिसकी वजह से स्टोमक फूल जाता है और जब फूल जाता है तो उसके दीवारों पर एक दबाव पड़ता है, एक प्रकार का टेंशन पैदा हो जाता है और जिसकी वजह से पेट में दर्द, ऐंठन, मरोड़ होने लगता है। जब हम लोग भोजन को ठीक से चबा करके खाते हैं तो वो ज़्यादा जगह नहीं घेरती है, लेकिन जब हम लोग भोजन को ठीक से चबाते नहीं हैं और ऐसे ही निगल लेते हैं तो उस समय भोजन के साथ साथ गैस या हवा भी अंदर चला जाता है, तो उस कंडीशन में स्टोमक ज़्यादा भर जाने की वजह से पेट में दर्द होता है। तो इसलिए हमें क्या करना है, खाना धीरे धीरे खाना है, चबा करके खाना है और खाने के बीच में थोड़ा थोड़ा करके पानी भी लेते रहना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि हम लोग कोई न्यूज़ को देख रहे हैं या टीवी पर कोई सीरियल देख रहे हैं या फिर मोबाइल में किसी चीज़ को देखने में बिजी है तो हमें ध्यान नहीं रहता है हम कितना खा रहे हैं, हम ध्यान नहीं रख पाते हैं कि हमारा पेट भर गया, हमें ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, हम टेस्टी खाना पा करके ज़्यादा खा जाते हैं, तो उस समय भी ये परेशानी हो सकती है। अगर खाना खाने के बाद में जी मिचलाता है, उल्टी उबकाई आती है, पेट में जलन होता है, दर्द होता है, दर्द की तीव्रता ज़्यादा होती है, तो इस कंडीशन को अनदेखा नहीं करना चाहिए। आमतौर पर ये जो समस्या होती है हर समय ख़तरनाक नहीं होता है, सभी को कभी ना कभी ये समस्याएं होती है। तो उस समय बार बार पानी पीने से, एंजाइम आदि को लेने से हाजमा दुरुस्त हो जाता है, तो उस समय ये परेशानी नहीं होती है। कई बार ऐसा होता है कि पेट में पहले से ही गैस मौजूद है और उस पर आप ज़्यादा खाना खा लेते हो तो उस समय पेट फूल जाता है, तो उस समय भी पेट में दर्द होता है। तो इस प्रकार की अगर कोई समस्या है तो उसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन ये समस्या अगर रोज़ाना हो रहा है और बार-बार हो रहा है या बीच-बीच में होता रह रहा है, दर्द ज़्यादा हो, उल्टी उबकाई हो, नॉर्मल पानी पीने से आराम नहीं पड़ रहा है या किसी प्रकार का अन्य पेट दर्द की टैबलेट आदि लेने से कुछ समय के लिए आराम हो रहा है, तो उस समय आपको जल्दी से जल्दी डॉक्टर से मिलना चाहिए। और हमेशा ये ध्यान रखना चाहिए कि अधिक तला हुआ भोजन, अधिक मसालेदार भोजन खाने से बचना चाहिए और खाने को अच्छे से चबा करके खाना चाहिए, बहुत जल्दी ना खाए और बहुत ज़्यादा मात्रा में ना खाए। तो इन सभी छोटी छोटी चीज़ों को फॉलो करके आप अपने खाना खाने के बाद जो पेट में दर्द होता है उससे निजात पा सकते हैं। तो आशा करता हूँ कि आपको भी समझ में आ गया होगा कि खाना खाने के बाद में पेट में दर्द क्यों होता है। और अगर आपको भी ये परेशानी होती है तो वीडियो ज़रूर से अच्छी लगी होगी आपको। तो वीडियो अगर अच्छी लगी है आपको तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना दोस्तों में। और अभी तक हमारे चैनल को आपने Subscribe नहीं किया है तो Channel ko subscribe कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस करना ताकि इस प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों इसी कामना के साथ कि आप सभी स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।